नमस्ते friend, welcome to my channel. आज हम मटर पनीर की सब्ज़ी बनाएँगे और रेस्टोरेंट स्टाइल में बनाएँगे और घर के मसाले ही यूज़ करेंगे, बाहर का कोई मसाला यूज़ नहीं करेंगे। और ग्रेवी जो बनती, बनेगी, जो बाहर बनती है वही ग्रेवी बनेगी। तो चलिए बनाते हैं।
मटर पनीर की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने लिए हैं 200 ग्राम मटर। ये फ्रोज़न मटर हैं, आप इसके जगह फ्रेश मटर के दाने भी ले सकते हैं। और पनीर लिए हैं 300 ग्राम। अपने मनपसंद शेप में काट लेंगे पनीर को। ग्रेवी बनाने के लिए दो प्याज को रफली काट लिए हैं, दो टमाटर को रफली काट कर लिए हैं। नमक एक चम्मच अथवा स्वाद अनुसार लेंगे। हल्दी पाउडर आधा छोटी चम्मच, धनिया पाउडर एक छोटी चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधा छोटी चम्मच, जीरा पाउडर एक छोटी चम्मच, गरम मसाला एक छोटी चम्मच, जीरा एक छोटी चम्मच, अदरक एक इंच का टुकड़ा, हरी मिर्च दो और लहसुन दस बारह कली लिए हैं, छोटे साइज़ का है, बड़े साइज़ के लेते तीन से चार ले। तेज पत्ता और लाल मिर्च एक एक पीस लिए हैं और तेल तीन बड़े चम्मच, अपने मनपसंद तेल ले सकते हैं, मैंने सनफ्लावर ऑयल लिए हैं। और पानी आवश्यकता अनुसार यूज़ करेंगे। तो चलिए बनाते हैं सब्ज़ी। सबसे पहले कुकर रखकर गैस पर गैस ऑन कर लिए हैं। इसमें अब एक चम्मच तेल डालकर और इसे गर्म होने देते हैं। अब डाल देते हैं प्याज इसमें और प्याज को थोड़ी देर चलाकर भून लेंगे। एक मिनट ही भुनेंगे प्याज को। इसके बाद टमाटर डालेंगे। तो देखिए प्याज हो चुका है, देखिए इस तरह से। अब डाल देते हैं टमाटर। टमाटर को भी एक मिनट भून लेंगे चलाते हुए। अब इसी वक्त हरी मिर्च डाल देते हैं और लहसुन भी। अब अदरक को भी काट कर रख देंगे इस तरह से, देखिए, ताकि जब हम मिक्सी में पीसे तो आसानी हो पीसने में हमें। और अब सारे चीज़ों को भून लेते हैं। देखिए ये प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन सभी भून चुके हैं। अब हम इनमें दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे।
अब कुकर का ढक्कन लगाकर एक सीटी आने देंगे कुकर में। तो देखिए एक सीटी लग चुका है। अब गैस को कर देते हैं एक मिनट के लिए सिम। तो एक मिनट हो चुका है तो हम गैस बंद कर देते हैं और कुकर को ठंडा होने देते हैं। तो अब कुकर ठंडा हो चुका है और ये मसाले भी ठंडा हो चुके हैं। देखिए हाथ से छूने से छुपा रहे हैं हम तो इस वक्त पीसेंगे। यदि गर्म रहता तो ठंडा लेते बाहर निकाल कर। तो अब इन्हें एक मिक्सी जार में डालकर पीस लेते हैं पहले। और हमने इन्हें कुकर में पकाए हैं तो मसाला का जो पेस्ट है बहुत ही स्मूथ बनने वाला है। तो सब्ज़ी बहुत ही रिच टाइप की, क्रीमी टाइप की बनेगी। तो देखिए मैं पेस्ट आपको दिखाती हूँ। पेस्ट को देखने से ही पता चल रहा है कि कैसी सब्ज़ी बनेगी। तो अब गैस पर एक पैन रखकर गैस ऑन कर लिए हैं। अब इसमें तेल डालते हैं और तेल को गर्म होने देंगे। फिर डालेंगे इसमें जीरा। अब तेल गर्म होने के बाद जीरा डालते हैं। जीरा को थोड़ी देर चटकने देंगे। तो देखिए जीरा चटक चुका है। तो अब इसमें डालते हैं लाल मिर्च और तेज पत्ता। तेज पत्ता और लाल मिर्च को थोड़ी देर पकाकर इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर रखे हैं और लाल मिर्च पाउडर डालकर इस तरह से एक बार चला देते हैं। अब आधा गरम मसाला अभी डाल लेते हैं, आधा बाद में डालेंगे। जीरा पाउडर, धनिया पाउडर डालकर एक बार इस तरह से हिला लेते हैं और तुरंत ही पेस्ट डालेंगे जो हमने पीस कर रखे हैं। जार में एक दो चम्मच पानी डालकर इस मसाले में डाल देते हैं। मसाले को अच्छी तरह से मिला लेते हैं पहले, तब गैस का फ्लेम मीडियम करके और मसाले को अच्छी तरह भुनेंगे। तब तक भुनेंगे जब तक इनमें से तेल अलग ना होने लगे। तो देखिए मसाले से तेल अलग होने लगा है, मसाला और तेल सेपरेट होने लगा है। तो अब हम इनमें पनीर डालेंगे इसी समय। पनीर को डालकर एक मिनट भून लेंगे मसाले के साथ। इस तरह से भूनने से सब्ज़ी और टेस्टी बनती है। यदि आप पनीर को तेल में तलकर बनाना चाहते हैं तो पहले से तल कर रख लीजिए और इसी तरह से ग्रेवी बनाकर फिर डालकर बनाइए सब्ज़ी। तो वो भी सब्ज़ी टेस्टी बनती है, लेकिन अभी हम रेस्टोरेंट स्टाइल सब्ज़ी बना रहे हैं।
तो इसी प्रकार से बनाए जाते हैं। तो अब मटर को भी एक मिनट के लिए इसी मसाले पनीर में डालकर भुनेंगे। यदि आप फ्रेश मटर यूज़ करते हैं तो पहले उबलते पानी में तीन चार मिनट उबाल लीजिए छान कर फिर इसी तरह से डालिए। अभी मैंने जो मटर यूज़ किए हैं वो फ्रोज़न है, वो पहले से ही उबली हुई होती हैं तो उसे उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो देखिए मैंने एक मिनट भून लिए हैं मटर को भी। तेल फिर से सेपरेट होने लगा है। तो अब हम डालेंगे पानी। तो पानी हम अभी डेढ़ कप यूज़ करेंगे क्योंकि फिर हम सब्ज़ी को दो तीन मिनट पकाएँगे ढककर तो पानी सूखेगा भी और सब्ज़ी भी सोखेगी पानी को। तो अभी एक कप डाले हैं पानी और आधा कप फिर से डाल लेते हैं और इसे अच्छी तरह से मिलाकर अब ढक्कन लगाकर लो फ्लेम पर इसे तीन से चार मिनट पकाएँगे ताकि सारे मसाले की फ्लेवर पनीर और मटर में अच्छी तरह से ऑब्जर्व हो जाए। तो अब तेज पत्ता और लाल मिर्च निकाल लेते हैं, इसे फ्लेवर के लिए डाले थे तो बाहर निकाल देते हैं। और अब गरम मसाला थोड़ा जो बचा कर रखे थे वो डाल देते हैं और नमक और चीनी, ये ऑप्शनल है, लेकिन चीनी टेस्ट को बैलेंस करती है। जो हमने टमाटर और मसाले डाले हैं उन सभी का टेस्ट बैलेंस करेगी। यदि आप चाहे तो डालें, नहीं तो अवॉइड करें। लेकिन जो रेस्टोरेंट स्टाइल सब्ज़ी होती है उनमें डाली ही जाती हैं। जो आप खाते हैं तो लगता है ना स्वीट टेस्ट इसी की वजह से होती है। तो ये अब सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। देखिए गाढ़ी भी हो चुकी है अब। अब हम गैस बंद कर देते हैं और इसे एक मिनट के लिए ढककर रख देते हैं, फिर सर्व करते हैं इसे। तो एक मिनट हो चुका है। अब हम सब्जी को सर्व करते हैं। देखिए सब्जी का टेक्सचर देखिए, वाह।
तो लीजिए, मटर पनीर की सब्ज़ी रेस्टोरेंट स्टाइल बनकर तैयार है। आपने देखा मैंने कोई क्रीम, काजू, दही इनमें यूज़ नहीं किए हैं, फिर भी इनकी ग्रेवी की टेक्सचर कितनी अच्छी आई है और टेस्ट इतनी अच्छी होती है कि आप बनाकर खाइएगा तभी पता चलेगा। तो आप इसे ज़रूर बनाइए और आप इसे कोई
मनपसंद डिश के साथ सर्व कर सकते हैं, जैसे चावल, रोटी, नान, पराठे, पूरी, किसी भी डिश के साथ ये बहुत ही अच्छी लगती हैं। तो आप बनाकर सर्व कीजिए और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। और रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी डेली अपडेट अब तक पहुंचती रहे। तो फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ।